सो हेलो फ्रेंड्स, तो रोज की तरह आज भी हम आपके लिए एक नए टॉपिक के साथ आए हैं। आज जैसा कि आपने टाइटल में देख लिया होगा कि आज हम किस टॉपिक के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है कि नोजिया एंड Vomiting, नो जी घबराना व उल्टी आना। जैसा कि आपने सुना होगा कि बहुत से लोगों में जी घबराना तथा उल्टी जैसी उल्टी आने जैसी समस्याएं देखने को मिलती हैं। तो आइए जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है। चलिए हम जानते हैं Vomiting क्या है। इन्फेक्शन व अदर causes की वजह से गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल कंटेंट का बाहर आना। जब हमारे शरीर में फूड डाइजेस्ट नहीं हो पाता है तो उल्टी से बाहर आता है। ऐसा डायरिया वाली कंडीशन में भी देखने को मिलता है। जानते हैं हम इनके कारण के बारे में। ज़्यादातर जी घबराना तथा उल्टी आने की समस्या अपाचन की वजह से देखने को मिलती है। जैसे मोशन सिकनेस, जैसे ट्रैवलिंग के दौरान उल्टी आना तथा जी घबराने जैसी समस्या देखने को मिलती है। मॉर्निंग सिकनेस, प्रेग्नेंट लेडी में सुबह के समय समय जी घबराकर उल्टी आने जैसी समस्या देखने को मिलती है। कई बार कुछ दवाओं की वजह से भी नोजिया एंड Vomiting होने को मिलता है। अन्य कारण इन्फेक्शन, किसी भी प्रकार का संक्रमण, इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन, आंतों में रुकावट का होना, फूड पॉइजनिंग, रखा हुआ भोजन ग्रहण करना, पुराना रखा हुआ भोजन खाना, हेड इंजरी, सिर में किसी भी प्रकार का चोट का होना, वायरल हेपेटाइटिस, पीलिया होना। आइए हम जानते हैं इसके साइन एंड सिम्टम्स के बारे में, यानी लक्षण क्या हैं। एब्डोमिनल पेन, पेट में दर्द होना, फीवर, बुखार का आना, लाइट हेडेक, सिर दर्द होना, वर्टिगो, चक्कर आना, पल्स का बढ़ जाना, ड्राई ड्राई माउथ, मुंह सूखना, डिहाइड्रेशन, पानी की कमी, चेस्ट पेन, सीने में दर्द होना, एक्सेसिव स्लीपीनेस, अत्यधिक नींद का आना। ये तो बात हो गई इनके लक्षणों के बारे में। अब हम इनके अब हम इनके treatment यानी उपचार के बारे में जानते हैं। Nausea एंड Vomiting की कंडीशन में हमें कौन सी टैबलेट का यूज करना चाहिए, कौन सी दवाइयाँ उपयोगी हैं। टैबलेट पेरिसेट एमडी, ऑन्डास्ट्रॉन चार एम जी सुबह शाम ले सकते हैं और कैप्सूल एबेप्राजोल बीस एम जी खाली पेट सुबह शाम, खाना खाने से पहले सुबह शाम दी जाती है। सिरप पेंटॉप दो चम्मच सुबह शाम दोपहर तीनों टाइम ले सकते हैं। अगर पेट दर्द जैसी समस्या तभी भी बनी रहे तो डाइक्लोफेनिक का इंजेक्शन उस इंसान को दिया जाता है। चलिए हमारा आज का टॉपिक यहीं समाप्त होता है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर मेरा अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच सकें और आप उसको देख सकें। और मेरे वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। आप किसी टॉपिक के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं ताकि हम आपके लिए वो टॉपिक लाने की कोशिश कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। तो तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।